हम classification of research by method की गुफ्तगू को आगे चलाते हुए अब Quantitative Approaches में जो आखिरी मेथड है Experimental Research जो है, इसके बारे में थोड़ी सी तफसील देखते हैं। Experimental Research सबसे ज़्यादा इस्टेब्लिश्ड तरीका है रिसर्च का। जो जो भी क्वांटिटेटिव स्टडीज़ में डिज़ाइंस हम इस्तेमाल करते हैं उनमें सबसे ज़्यादा मेच्योर जो है वो डिज़ाइंस और सबसे वाइडली यूज़ होने वाले डिज़ाइंस भी हैं जो हैं वो Experimental Research के हैं। Experimental Research में ये होता है कि आप एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में कोई मैनिपुलेशन करते हैं, आप अपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल को चेंज करते हैं और उसके नतीजे में डिपेंडेंट वेरिएबल में क्या चेंज आती है इसको आप स्टडी करते हैं। ठीक है, इसका मतलब है इसका एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट क्या है जो बाकी किसी और रिसर्च में नहीं था, वो है मैनिपुलेशन ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल। मैं ये कहता हूँ effect of exercise on physical health of students. तो देखिए इसमें इफ़ेक्ट ऑफ एक्सरसाइज, एक्सरसाइज मेरा एक वेरिएबल है जिसको जो इंडिपेंडेंट है। एक्सरसाइज के बदलने से, कम या ज़्यादा करने से जो चीज़ दूसरी चेंज हो रही है जो इस पे डिपेंड करती है वो है उनकी फिज़िकल हेल्थ। इसका मतलब है कि मेरे इख्तियार में है कि मैं एक्सरसाइज की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा करूं, वो मेरी चॉइस है। लेकिन एक दफ़ा जब मैं वो चूज़ कर लूँगा कि एक दिन में एक घंटा एक्सरसाइज, दो घंटे एक्सरसाइज, तीन घंटे, ये मेरी चॉइस है जो मर्ज़ी सिलेक्ट करूं। जब एक दफ़ा मैंने उसको सिलेक्ट कर लिया तो उसके नतीजे में हेल्थ में कितना फ़र्क आना है ये फिर मेरे इख्तियार में नहीं रहा, वो ख़ुद ब खुद होगा उस इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से। मैंने अपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट किया। मैनिपुलेट करने का मतलब है उसकी मिकदार को कम ज़्यादा किया, उसको चेंज किया, ये मैंने अपनी मर्ज़ी से खुद चूज़ किया। इसलिए मैं कहता हूँ कि Experimental Research का यूनिक फीचर क्या है कि आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को चेंज करते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं।
उस मैनिपुलेशन के नतीजे में आपका जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उसमें क्या तब्दीली आती है, इसको आप स्टडी करना चाहते हैं। ऐसी तमाम रिसर्चेस जिनमें आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को मैनिपुलेट करके डिपेंडेंट वेरिएबल पे रिज़ल्ट देखना चाहते हैं, इसको आप Experimental Research कहते हैं। और Experimental Research भी कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में, मसलन मैं एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल सेलेक्ट करता हूँ, वो एक एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट करते हैं, वहाँ जाके मैं उनको एक्सरसाइज कराता हूँ। उस एक्सरसाइज कराने के बाद फिर मैं उनकी सेहत में जो चेंज आई उसको नोट करता हूँ और सेहत में चेंज लाने वाले बाकी तमाम फैक्टर्स जो हैं, मसलन क्वालिटी ऑफ फूड है, क्वालिटी क्वालिटी ऑफ स्लीप है, उससे भी तो हेल्थ अच्छी हो जाती है। उन तमाम वेरिएबल्स को जो कि एक्सरसाइज के अलावा हेल्थ को इफ़ेक्ट कर सकते हैं उनको कंट्रोल करता हूँ। सो Experimental Research के डिज़ाइंस में ये फैसिलिटी है कि आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हैं, उसका इफ़ेक्ट डिपेंडेंट पे देखते हैं और आपके इंडिपेंडेंट के अलावा बाकी जितने भी वेरिएबल्स आपके डिपेंडेंट वेरिएबल पे असरअंदाज हो सकते हैं आप उन सबको कंट्रोल करते हैं। इसके डिज़ाइंस में ये प्रोविज़न है कि आप कंट्रोल कर सकते हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। जब भी आप इस नौइयत की कोई रिसर्च करते हैं तो हम कहते हैं कि ये एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ है, ये Experimental Research है। और फिर आगे Experimental Research के अपने डिज़ाइंस हैं, मेथड्स हैं, जिन पे हम तफसीलन गुफ्तगू इस सेक्शन में, यानी जब हम Experimental Research को डिस्कस करेंगे डिटेल में तो वहाँ करेंगे। अभी आपको सिर्फ ये फ़र्क समझना ज़रूरी है कि Experimental Research causal comparative research से या सर्वे रिसर्च से किस तरह से डिफरेंट है। सो इन चारों में जो फ़र्क हैं आपस में, अगर आपको ये वाज़ेह हो गए तो कल को ये बात हमें हेल्प करेगी जब हम इनको तफसील में पढ़ रहे होंगे तो फिर हम इनको आपस में कंफ्यूज नहीं करेंगे और अपने रिसर्च टॉपिक को कौन से कौन सी रिसर्च से मुतल्लिक है वो या कौन सी टाइप ऑफ या मेथड ऑफ रिसर्च से रिलेटेड है, ये फ़ैसला करने में भी हमें ये अंडरस्टैंडिंग हेल्प करती है।